अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to cooking vision. आज बना रहे हैं हम लोग donuts. बहुत मज़े के सॉफ्ट डोनट बनेंगे। आप ये रेसिपी ट्राई करेंगे इंशाल्लाह तो आप देखेंगे कि कितने अच्छे आपके donuts बने हैं। लोग कहते हैं कि बाज़ार जैसा टेक्सचर आए वैसा ही आएगा। इसके लिए आपको जिन चीज़ों की ज़रूरत है नोट डाउन कर लीजिए। सबसे पहले आपको चाहिए चार कप मैदा। मैं हमेशा मैदा छान के लेती हूँ, चाहे मैं केक बनाऊँ, बेकिंग या कुछ भी करूँ, इससे बहुत अच्छा सा टेक्सचर आता है। तो आप भी ऐसे ही कीजिए, मैदा ले लीजिए और उसे एक स्ट्रेनर से छान लीजिए। ऐसे मैंने कर लिया, ये देख लें आप। स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ आप नोट डाउन करती रहिए तो आपके डोनट बहुत अच्छे बनेंगे। अब आपने क्या करना है, आपने लेना है एक पैकेट ईस्ट या फिर टू टेबल स्पून ले लीजिए अगर आपके पास किसी और क्वांटिटी में है। इसको आप नीम गर्म पानी में घोल लीजिए। ये देखिए मैंने पानी गर्म कर लिया, बहुत ज़्यादा गर्म ना हो पानी, बस मुनासिब सा पानी गर्म हो, वरना ईस्ट सही से राइज़ नहीं होगी। मिक्स कर लीजिए। मैदे में फोर टीस्पून चीनी डाल दीजिए। पिसी हुई चीनी ले लें तो ज़्यादा बेस्ट है। इसके बाद आप मामूली सा नमक डाल दीजिए, जैसे वन पिंच कह लीजिए। और इसके बाद आप ईस्ट वाले पानी से इसे भून लीजिए, अच्छी तरह मिक्स करें। इसके बाद आपने एक कप दूध लेना है और उसमें दो चमचे घी या ऑयल के डाल देने हैं। <clears throat> इसके बाद ये दूध भी इसमें डाल दीजिए और इसकी अच्छी तरह फ्लफ़ी सी डो बना लीजिए। आप देख सकते हैं कि हमारी डो कितनी अच्छी सॉफ्ट गूंदी है। डोनट में आप जितनी अच्छी सॉफ्ट डो गूंदेंगे आपके डोनट उतने ही सॉफ्ट बनेंगे। इस बात का ख़ास ख्याल रखिएगा कि अगर डो सख्त हुई तो आपके डोनट भी सख्त रहेंगे। इसके बाद आप इसे किसी प्लास्टिक से रैप करके तकरीबन एक घंटे के लिए राइज़ होने के लिए रख दीजिए किसी गर्म जगह पे। आप इसे कैबिनेट में भी रख सकती हैं। अब आप ये देखिए कि एक घंटे बाद जब हमने इसे चेक किया तो हमारी डो कितनी अच्छी राइज़ हुई हुई है। आप इसकी सॉफ्टनेस चेक करें, डो तकरीबन हमारी डबल हो चुकी है। अब इस स्टेप पे इसे एक दफ़ा और गूंदिए। अगर यही स्टेप गूंदने वाला आप एक से दो दफ़ा करेंगे तो आपकी जो डो है ये बहुत अच्छी हो जाएगी और इसके डोनट फिर बहुत अच्छे बनेंगे। आप देखिए कि कितनी अच्छी सॉफ्ट डो है ये।
अगेन आप इसे प्लास्टिक से कवर करके तकरीबन आधे घंटे के लिए रख दीजिए। ये स्टेप आप एक से दो दफ़ा रिपीट कर सकते हैं। आप ये देखिए कि कितनी अच्छी ये डो बन चुकी है। अब आपने क्या करना है, आप इसे कटर से काट के भी बना सकते हैं, डोनट कटर से भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इसके जो है वो छोटे छोटे पेड़े बना के इसके डोनट बनाती हूँ। देखिए आपने ट्रे को ग्रीस किया ऑयल के साथ और उसके बाद आप देखिए एक छोटा सा पेड़ा हाथ पे घी लगा लीजिए। आपने इसमें से लिया, देखिए इस तरह आपने लिया और इसको गोल सा पेड़ा बना के आपने ट्रे में रख के हल्का सा प्रेस कर दीजिए। देखिए इस तरह मैंने पहले से एक बना के भी रखा हुआ है। अब आप कोई भी ढकना ले लीजिए, मेरे पास ये नोज़ल है तो इसी से मैंने इसमें होल कर दिया है। देखिए इस तरह करेंगी तो ये होल हो जाएगा। इसी तरतीब से सारे डोनट आप बना के रख दें। कुकिंग चॉकलेट ले लीजिए, तकरीबन एक बड़ा पीस, और इसे बारीक बारीक काट लें। मैंने चॉकलेट जो है वो रूम टेम्परेचर पे रखी हुई है, इसलिए ये इजीली कट जाएगी। कुकिंग चॉकलेट को फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं होती। ये देखिए इस तरह मैंने एक बड़ा सा पीस लेके इसे काट लिया। अब आप इसे माइक्रोवेव में रख दीजिए, इसमें कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। आप नॉर्मली थर्टी सेकेंड या वन मिनट के लिए आप माइक्रोवेव करेंगे तो इजीली ये जो है मेल्ट हो जाएगी। एक पैन में ऑयल डाल लीजिए जिसमें डोनट जो है वो डीप फ्राई हो सकें। ये देखिए इस तरह मैंने ऑयल डाल दिया। अच्छा खासा ऑयल ले लीजिए क्योंकि डोनट का ऑयल ख़राब नहीं होता। आंच मीडियम कर दें। फुल आंच पे आप इसे गर्म करके इसकी मीडियम या उससे थोड़ी कम आंच कर दीजिए। आप देख सकते हैं कि ऑयल गर्म हो चुका है। चॉकलेट जो है वो हमारी इस शेप में आ चुकी है। आप देखें किस अगर स्मूथ हमारी जो है वो चॉकलेट है, ये इजीली डोनट पे लग जाएगी और सेट हो जाएगी। इसमें मैंने कुछ नहीं मिलाया। डोनट को आप पैन में डाल दीजिए, कढ़ाई ले लीजिए या आप सॉस पैन कुछ भी ले लीजिए। आप देखिए आंच हमारी कम है, एक साइड से गोल्डन ब्राउन हो जाए तो आप इसे पलट दीजिए।
ये देखिए कितने अच्छे हमारे जो donuts हैं वो फूल गए हैं। हमारी डो राइज़ हो गई थी, हमने डोनट बना के भी थोड़ी देर के लिए रखे थे ताकि ये राइज़ हो जाएं। आप देखिए कि डोनट दोनों साइडों से अच्छे से ब्राउन हो जाएं। देखिए दोनों साइडों से पलट के देख लीजिए, हमारे डोनट अब रेडी हैं। आप देखिए कि कितने अच्छा हमारे जो डोनट हैं वो फूल गए हैं। हमारी डो भी बहुत अच्छी राइज़ हो गई थी। अब इस इसे ठंडा होने दीजिए और उसके बाद इसके ऊपर कुकिंग चॉकलेट लगा लीजिए। इसके ऊपर स्प्रिंकल्स डाल दीजिए। आप इसके ऊपर आइसिंग शुगर भी डाल सकती हैं। ये देख लीजिए, अच्छी तरह से इसके ऊपर डाल दीजिए। आप देख सकते हैं कि किस कदर खूबसूरत और कितने अच्छे सॉफ्ट हमारे डोनट बने हैं। आप इसे चाय के साथ सर्व कर सकते हैं। सुबह नाश्ते में मैं चाय नहीं पीती, इसलिए मैं ग्रीन टी के साथ लेती हूँ। आप इसे किसी भी चीज़ के साथ सर्व करें। ओके, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।